Good morning and welcome everybody to Prepp IAS। दोस्तों आज है 30 अगस्त, मंडे का दिन है और हम लोग करने वाले हैं the Hindu Newspaper की एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स मैं आपके लिए यहाँ पे लेके आया हूँ। देखिए, कुछ दिनों तक हमारे बीच में थोड़ी दूरी बन गई थी, कुछ फैमिली कमिटमेंट की वजह से मैं कंटिन्यू नहीं कर पाया था, लेकिन बीच में राहिल सर ने, मयूरी मैम ने कंटिन्यू किया, तो अभी हम लोग तीनों मिलकर इसको जो कंटिन्यू करने वाले हैं और आपकी जर्नी में किसी भी तरह का ब्रेक नहीं आएगा। देखिए, आपको भी नया नया एक जो है ना अब पता होना चाहिए कि अलग टीचर की क्या पढ़ाने का तरीका होता है, कुछ नए टीचर से हमेशा आपको कुछ नया सीखने को ही मिलता है। और ये जो पूरा जर्नी है ना दोस्तों, यूपीएससी पूरा लर्निंग का ही जर्नी है। आपको डेली नया नया कुछ सीखते रहिए और ऐसे अपने आप को थोड़ा थोड़ा आप इंप्रूव करते रहेंगे तो एक दिन आपको पता लगेगा कि आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत बढ़िया हो चुकी है, आपको खुद अंदर से कॉन्फिडेंस आने लगता है। चलिए ज़्यादा डिले नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं। Welcome to newspaper analysis. 30 तारीख है आज और हम कौन कौन से टॉपिक करने वाले हैं एक बार हम देख लेते हैं। यहाँ पे पहला जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा China and South China Sea. देखिए, चाइना तो हमारे लिए हमेशा से सरदर्द बना ही हुआ है, हमेशा चाइना हमारे लिए कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करता है और वो पंगे लेने की कोशिश करता रहता है। और अभी ये नया पंगा उसने ले लिया है South China Sea में, इंडिया को डायरेक्टली इंपैक्ट करने वाला है। इसके बारे में हम थोड़ा सा यहाँ पे देखने वाले हैं। अगली जो न्यूज़ है वो है Oil Palm Scheme को लेके। अभी मोदी जी ने अनाउंस किया था कि Oil Palm Scheme के ऑयल पाम के लिए हम लोग ज़्यादातर मतलब 99% हम लोग इंपोर्ट के ऊपर डिपेंड रहते हैं और उसको थोड़ा टैकल करने के लिए स्कीम चलाई गई थी। लेकिन अभी कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये Oil Palm Scheme अगर इसको इंप्लीमेंट करती है सरकार तो ये हमारे लिए एक Disaster होगा। बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा देखना कैसा रहेगा ये Disaster, क्या बात है। अगली जो न्यूज़ है वो रहेगी इंडिया इंडिया रशिया रिलेशनशिप के बारे में। कोई खास बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस हुआ नहीं है, जितनी रिलेशन अच्छी पहले थी अभी भी उतनी ही है, लेकिन एनओए का जो इंटरव्यू है उसमें इन्होंने कुछ खास खास बातें की हैं जिसमें आपको मैं बताने वाला हूँ S four hundred defence system के बारे में और एक दो एक्स्ट्रा और हम लोग अफगानिस्तान के एंगल से भी यहाँ पे बात करेंगे। अगली जो न्यूज़ है वो है physical hearing in supreme court में स्टार्ट हो चुकी है। पिछले साल मार्च के महीने से अभी तक सिर्फ ऑनलाइन हियरिंग ही चल रही थी। कोविड की सिचुएशन की बताइए आपको, है ना, जज लोग कोर्ट में आ नहीं सकते थे, वकील लोग कोर्ट में आ नहीं सकते थे, लेकिन अभी इसके बारे में थोड़ी सी न्यूज़ आपको मैं बताने वाला हूं क्योंकि उसमें थोड़ा सा चेंज होने वाला है। अगली जो न्यूज़ रहेगी that would be the IBC insolvency and the bankruptcy code and national monetization scheme. भैया ये भी बहुत ही ज्यादा एक गवर्नमेंट की एम्बिशियस स्कीम है, बहुत ज्यादा एम्बिशियस स्कीम है। इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि ये स्कीम क्या है और आईबीसी का इसमें क्या रोल है, कैसे यहाँ पे जो इन्वेस्टर लोग होते हैं वो अप और जो रिटेलर्स लोग होते हैं और जो डेवलपर्स होते हैं उनके बीच का क्या रिलेशन है और कैसे इस स्कीम का यूज करके सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर सकती है इंडिया के। तो अच्छी स्कीम है, नई स्कीम है, तो नई कोई भी चीज़ होती है तो हमेशा यूपीएससी उसके लिए जो है कंसर्न रहता है, आपसे क्वेश्चन पूछता है। और आज का जो एडिटोरियल करने वाले हैं that would be India and Afghanistan. देखिए बहुत बार और बहुत सारे एडिटोरियल आजकल आ ही रहे हैं अफगानिस्तान के बारे में, ये भी कोई नया नहीं है, लेकिन फिर भी मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि कुछ नया एंगल जो है हम यहाँ पे लेके आएं, एक नया पर्सपेक्टिव आपके लिए लेके आएं, क्योंकि अफगानिस्तान और इंडिया के जो रिलेशनशिप हैं वो काफ़ी हिस्टोरिकल रहे हैं, ये सबको पता है, और प्रेजेंट में किस तरह से चेंजेस आए हैं तो we will talk about that a little bit. चलिए स्टार्ट करते हैं पहले टॉपिक से।
पहला टॉपिक रहेगा China to acquire foreign vessels to report in. देखिए सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि चाइना प्रॉब्लम क्या क्रिएट करता है और क्यों क्रिएट करता है, उसके लिए आपको थोड़ा बता देता हूं मैं। देखिए ये है इधर से इंडिया, देखिए ये जो ऊपर डिटेल दिखी लिखी हुई है तो आप पढ़ ही लोगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बस मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या है पूरा मामला। पूरा मामला ये है, देखिए दोस्तों ये है इंडिया, ठीक है। इंडिया के जो भी साउथ अमेरिका से या नॉर्थ अमेरिका से जो रिलेशन है या वहां से जो ट्रेड होता है, इंडिया का 55% जो ट्रेड है वो देखो यहां से होके गुजरता है। ये दुनिया की सबसे खतरनाक, मतलब खतरनाक in the sense the most important जगह है, इसे कहा जाता है मलक्का स्ट्रेट। तो मलक्का स्ट्रेट से शिप्स गुजरते हैं और वहां से गुजरने के बाद वो यहाँ से एंट्री करते हुए और उसके बाद वो पैसिफिक ओशन में जाते हैं। इसी तरह से अगर उधर से कुछ आना होता है तो वो भी यहाँ से होते हुए मलक्का स्ट्रेट से होते हुए और फिर वो वापस में इंडिया में या फिर श्रीलंका से होते हुए यहाँ अफ्रीका में जो कि एंट्री करता है। तो चाइना में जो भी क्रूड ऑयल आता है वो यहाँ से मिडिल ईस्ट कंट्री से होता हुआ, इंडियन ओशन से होता हुआ मलक्का स्ट्रेट को क्रॉस करके फिर वो चाइना में पहुंचता है। चाइना और इंडिया की प्रॉब्लम लगभग एक जैसी है, दोनों जो है वो इंपोर्ट के ऊपर डिपेंड करते हैं, क्रूड ऑयल के ऊपर डोमेस्टिकली ज्यादा प्रोड्यूस करते नहीं है। तो ये जो मलक्का स्ट्रेट है ना, ये एक चोक पॉइंट है। और देखिए मतलब वैसे तो ये टॉपिक का पार्ट नहीं है, लेकिन ये मलक्का स्ट्रेट के ऊपर इंडिया का काफी ज्यादा कंट्रोल है, क्योंकि देखिए यहाँ पे है अंडमान एंड निकोबार और हमारे जो है नेवी यहाँ पे तैयार होकर बैठी रहती है। तो मलक्का स्ट्रेट को अगर हमने कभी भी चोक कर दिया तो समझ लो चाइना की गर्दन बेसिकली हमारे हाथ में है, इसमें किसी तरह का कोई डाउट नहीं है। और चाइना का देखा जाए तो यही एक सबसे वीक पॉइंट है उसके डिफेंस में, ये मलक्का स्ट्रेट। और दुनिया का ए वन थर्ड जो ट्रेड है वो मलक्का स्ट्रेट से होकर गुजरता है। इसी तरह की एक और स्ट्रेट है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में फटाफट बता दो। ये जो यहाँ पे है ना, एक तो ये स्ट्रेट है और एक ये स्ट्रेट है, दो जगह हैं ये। देखिए क्योंकि Saudi Arabia, Iran, Iraq, UAE, Qatar, ये सारे की सारी कंट्री जो है ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री है, ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्री है, और इनका मोस्टली जो शिपिंग है वो यहाँ से होके जाती है। तो ये जो सेंसिटिव एरिया है बहुत ज्यादा। और एक यहाँ पे ये तो चलो बता देता, ये तो स्वेज कनाल है, सबको पता है ना। तो इस जगह का नाम बता दीजिए, क्योंकि देखिए एक तरफ इसका ईरान है, दूसरी तरफ सऊदी अरेबिया, दोनों एकदम कट्टर दुश्मन है एक दूसरे के, तो इसको कंट्रोल कर ले करने को लेके भी थोड़ा सा इनके बीच में इशू चलता रहता है। एनीवेज, तो बात यह है कि जब ये वेसल्स यहाँ से होके गुजरते हैं तो ये है South China Sea, है ना, ये देखिए यहाँ पे है South China Sea, और यहाँ पे South China Sea ने एक लाइन खींच दिया भैया, जिसे कहा जाता है नाइन डैश लाइन। ये इस तरह के नाइन पॉइंट है यहाँ पे। और चाइना कहता है कि सारे के सारा इसके अंदर जो भी है वो सब उसका है, चाहे कोई रिसोर्स हो, चाहे कोई आइलैंड हो, कुछ भी हो भैया। तो देखिए ये है नाइन डैश लाइन जो आपके यहाँ पे दिखा रखा है। यहाँ पे ये है पार्शियल आइलैंड्स, ये है स्पार्टली आइलैंड्स, जो लगातार जो है डिस्प्यूट में रहते हैं। तो चाइना कहता है कि ये सब उनका है, हिस्टोरिकली उनका है, आज भी उनका है। लेकिन यहाँ पे दूसरी कंट्री भी है, यहाँ पे वियतनाम भी है, यहाँ पे फिलीपींस भी है, यहाँ पे जो है मलेशिया भी है, ये, और यहाँ पे जो ताइवान भी है, ये भी इनको लेके जो है क्लेम करते हैं। लेकिन चाइना ने कहा है कि अगर कोई भी शिप अगर कोई शिप जो है, अरे रुको भैया, अगर कोई शिप South China से होके गुजरेगा, मतलब मलक्का स्ट्रेट से होते हुए अगर वो South China से ऐसे होके गुजरता है और नाइन डैश लाइन के अंदर एंट्री करता है तो उसको China की परमिशन लेनी पड़ेगी। अगर मतलब यहाँ से तो ताइवान जाना हो या फिर आपको यहाँ से ऐसे क्रॉस करके आपको जापान जाना हो या भी यहाँ से क्रॉस करके आपको साउथ अमेरिका या नॉर्थ अमेरिका जाना हो, China का कहना है कि अगर आप नाइन डैश लाइन के अंडर में आए तो भैया परमिशन लेके आइए, है ना। वो नवाजुद्दीन सिद्दीकी जैसे परमिशन मांगते थे गैंग्स ऑफ वासेपुर में, कहता परमिशन लेके आइए फिर हमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वो क्योंकि वो इसको क्लेम करता है, मतलब एक तरफ अपने आप ही क्लेम कर रहा है, अपने आप ही क्लेम कर रहा है, पूरी दुनिया नहीं मानती है कि South China Sea उसका पार्ट है, ये एक इंटरनेशनल वाटर का पार्ट है, बहुत सारी कंट्रीज यहाँ पे क्लेम करती हैं, लेकिन China खामखा अपने आप ही कह रहा है कि आप परमिशन लेके आइए। और ऐसे वेसल्स को परमिशन देनी पड़ेगी जिसके अंदर रेडियो एक्टिव मटीरियल होगा, ठीक है, या फिर जो बल्क में ऑयल कैरी करते हैं, केमिकल्स कैरी करते हैं, लिक्विफाइड गैस कैरी करते हैं या हार्मफुल और टॉक्सिक जो है सब्सटेंस लेके आते हैं, उनको पहले China को परमिशन लेनी पड़ेगी अगर वो China की मैरीटाइम सिक्योरिटी को एंडेंजर करते हैं। मतलब ये सारे का सारा मामला नेशनल सिक्योरिटी का आता है। China कहता है कि ये सारी टेरिटरी उसका पार्ट है, लेकिन अनक्लोज जो है, जिसको United Nation Convention on the Law of the Sea कहा जाता है, उसके अकॉर्डिंग जो ट्वेल्व नोटिकल माइल होता है वो टेरिटोरियल वाटर्स होते हैं, है ना, और 200 तक जो है आपका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है। मतलब यहाँ पे आप जो है रिसोर्सेज वगैरह को एक्सप्लॉइट कर सकते हो, लेकिन आपका जो टेरिटोरियल वाटर है वो सिर्फ 12 नोटिकल माइल तक होता है। लेकिन China कहता है कि नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है भैया, ये सारे का सारा मेरा ही टेरिटोरियल वाटर है। और China यहाँ पे खामखा जो है आर्टिफिशियल आइलैंड्स बना रहा है, और आर्टिफिशियल आइलैंड बनाने के बाद ये क्लेम कर रहा है कि ये सारा उनका टेरिटोरियल वाटर है। तो ये प्रॉब्लम थोड़ी सी यहाँ पे है। अब China ने क्लेम तो कर दिया कि आप मेरे से परमिशन लीजिए, लेकिन उसको इंप्लीमेंट कैसे करेगा इसके बारे में अभी कोई किसी को नहीं पता है। कैसे China जो है यहाँ पे फोर्स करेगा दुनिया को कि आप मेरे से परमिशन लेके आइए। और जहां तक इंडिया की बात है भैया, South China Sea से टोटल फाइव फाइव ट्रिलियन जो है वो एनुअल ट्रेड होता है, और इंडिया का 55% ट्रेड वो South China Sea के थ्रू होता है, जो मलक्का स्ट्रेट से होते हुए South China Sea से हम जाते हैं। तो यहाँ पे इंडिया को लेके ये डेफिनेटली यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। अगर कल को इंडिया के वेसल्स जाते हैं अमेरिका कनाडा की तरफ, तो डेफिनेटली वो उनको बोलेगा कि मेरे से परमिशन लीजिए, अदरवाइज हम आपको अलाउ नहीं करेंगे। तो एक स्ट्रेटेजिकल मूव है China का कहीं ना कहीं ये, और दुनिया को दिखाना चाहता है कि अभी वो बड़ी इतना बड़ा प्लेयर हो गया है कि वो अपने एक यूनिलेटरली जो है अपने क्लेम्स को वेरीफाई कर सकता है। तो ये कुछ कुछ थोड़ा सा न्यूज़ को देखना रहेगा, इंटरेस्टिंग रहेगा फ्यूचर में क्या यहाँ पे डेवलपमेंट होती है। लेकिन ये जो इंटरनेशनल न्यूज़ होती है, जियोपॉलिटिक्स हमेशा से ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक रहा है हमारे यूपीएससी के लिए। चलिए अगली जो न्यूज़ है वो इंडिया रशिया को लेके है। देखिए इंडिया रशिया एकदम बिल्कुल लंगोटिया यार हैं, बहुत खास दोस्त हैं, बहुत शुरू से ही खास दोस्त रहे हैं, क्योंकि हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स थे नेहरू जी, वो जो है सोशलिज्म को सपोर्ट करते थे, रशिया को सपोर्ट करते थे, और उसके बाद भी हम लोगों ने रशिया की पॉलिसीज को यहाँ पे अप्लाई किया, जैसे फाइव ईयर प्लान वगैरह को। एनीवेज बहुत अच्छे रिलेशनशिप रहे हैं। जब पाकिस्तान के साथ 1971 में इंडिया का वॉर हुआ तब भी रशिया ने हमारा साथ दिया, हालांकि America was with the Pakistan, और अमेरिका की सेवंथ फ्लीट जो है भैया वो इंडियन ओशन में आ चुकी थी, इंडिया के ऊपर अटैक करने के लिए अपने, लेकिन रशिया ने ऊपर से आंखें दिखा दी कि अगर अमेरिका इंडिया के ऊपर अटैक करेगा तो रशिया भी जो है फिर वो पीछे नहीं हटने वाला है। खैर वो सारे का सारा जो भी मामला हुआ, हम सबको ये पता है कि रशिया और इंडिया के बीच में जो रिलेशन है बहुत ज्यादा गहरे हैं। अभी उसमें थोड़ा सा चेंज हो रहा है डेफिनेटली, क्योंकि इंडिया अमेरिका के थोड़ा ज्यादा क्लोज हो रहा है। एनीवेज थोड़ा editorial में हम लोग बात करेंगे, बट इंडिया और रशिया के बीच में जो डिफेंस को लेकर रिलेशनशिप है उसके कोई भी डिनाई नहीं कर सकता। इंडिया का जो 2017 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2017 में इंडिया का 68% डिफेंस इक्विपमेंट हम लोगों ने रशिया से इंपोर्ट किया। तो कहने का मतलब ये है, कंक्लूजन ये निकलता है कि हमारा डिफेंस जो है वो रशिया के ऊपर डिपेंड करता है भैया, सीधी सी बात है। अभी जो है इंडिया के जो एनवॉय हैं, देखिए इनका नाम है वेंकटेश वर्मा, तो इनके साथ एक इंटरव्यू किया गया था, इन्होंने अपनी कुछ बातें बताई। इतने पढ़े लिखे इंसान हैं, इसी एरिया में काम करते हैं, एक्सपीरियंस है, तो देख लेते हैं इन्होंने क्या क्या बोला है। देखिए इन्होंने कहा है कि इंडिया के बीच में वो एक जो है बायलैटरल लॉजिस्टिक एग्रीमेंट होने वाला है, reciprocal exchange of the logistic agreement अभी हुआ नहीं है, होगा जब उनकी विजिट होगी आपस में। और navy to navy cooperation memorandum of understanding जो है इंडिया और, और रशिया के बीच में। देखिए आपसे मेरा यहाँ पे क्वेश्चन है, इंडिया और रशिया के बीच में एक बहुत पॉपुलर वर्ल्ड रिनाउंड एक नेवल एक्सरसाइज होती है, कभी तो वो रशिया में होती है, कभी वो बे ऑफ बंगाल में होती है। आप मुझे उसका एक नाम बता दीजिए। हालांकि एक सिर्फ नेवल नहीं है, ये ट्राई फोर्स है, मतलब इसके अंदर नेवी भी होती है, आर्मी भी होती है और एयरफोर्स भी होती है। उस एक्सरसाइज का मुझे, मुझे जो है एक बस जल्दी से नाम बता दीजिए, ठीक है, कमेंट सेक्शन में। उसके अलावा जो है सेंट्रल एशिया में इंडिया को अपना कोऑपरेशन एक्सपेंड करना है तो हम लोग डेफिनेटली रशिया की हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि सेंट्रल एशियन कंट्रीज की अगर आप बात करो, जैसे यहाँ पे कजाकिस्तान है ना, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान, ये पहले सारे रशिया फेडरेशन का ही पार्ट हुआ करते थे। उसके बाद में 1991 में जब रशिया टूट के अलग हो गया तो ये सारी की सारी कंट्री अलग अलग चली गई। तो इंडिया को भी अगर एक्सेस करना है तो डेफिनेटली इन कंट्रीज में अगर अपने रिलेशन बनाने हैं, क्योंकि यहाँ पे है काफी सारा रिसोर्स, और इंडिया को अगर इन रिसोर्स को एक्सप्लोइट करना है, कहीं ना कहीं इन कंट्रीज में अपनी पकड़ बनानी है, तो रशिया की हेल्प के बिना हम लोग बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। तो स्ट्रेटेजिकली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रशिया हमारे लिए, है ना, और हिस्टोरिकल रिलेशनशिप तो खैर रही है। एस फोर हंड्रेड डिफेंस सिस्टम ये इंडिया रशिया से इंपोर्ट करना चाहता है। एस फोर ये जो आप देख रहे हो ना अभी, ये है एस फोर हंड्रेड सिस्टम। इसके अंदर जो है कुछ जो है surface to air, surface to air defence mechanism है ये। तो अगर कोई मिसाइल बहुत दूर से अगर आ रही है तो आप इसको जो है यहाँ से लॉन्च कर सकते हो सीधा भैया, और उस मिसाइल को ऐसे गिरा मार, मार गिरा सकते हैं। महाभारत में होता था ना, वो एक तीर इधर से आता था, दूसरा तीर इधर से अर्जुन का आ रहा है, कर्ण का आ रहा है, और बीच में भी दूसरे को कैंसिल आउट कर रहे हैं कि कुछ कुछ इसी तरह का है। ये महाभारत ही है मॉडर्न समय की। तो ये बहुत दुनिया का सबसे advanced surface to air defence system है।
Surface to air defence system. Turkey ने इसको रशिया से खरीदा है, टर्की ने इसको एम्प्लॉय भी कर लिया है, China के पास भी है, ये भी इन्होंने रशिया से खरीदा है और अभी इंडिया कोशिश कर रहा है कि रशिया से इसको खरीदे। हालांकि ये पाँच से छः बिलियन डॉलर का है और आठ सौ नौ सौ मिलियन के लगभग हम लोगों ने ऑर्डर प्लेस कर भी दिया है। देखते हैं कब डिलीवर होगा। लेकिन अमेरिका इसको लेके जो है प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, क्योंकि अब अमेरिका में जो एक सिस्टम है जिसे कहा जाता है काटसा, और इसके अकॉर्डिंग अगर कोई कंट्री अमेरिका के दुश्मन देश से कोई टेक्नोलॉजी, डिफेंस टेक्नोलॉजी बड़े लार्ज अगर स्केल पे खरीदता है तो अमेरिका उसके ऊपर सैंक्शंस लगा देता है। अब अमेरिका के यहाँ पे है मजबूरी, क्योंकि एस फोर हंड्रेड तो देखो इंडिया ने लेना ही है। देखिए जब ऑर्डर प्लेस कर दिया तो पीछे तो नहीं हटेंगे। अमेरिका बार बार इंडिया को कह रहा है कि इसे मत लीजिए, हम आपके ऊपर सैंक्शंस लगा देंगे। लेकिन अमेरिका की भी मजबूरी है, क्योंकि इंडिया के बिना अब उसका भी चारा नहीं है। China को अगर काउंटर करना है तो एस फोर हंड्रेड तो इंडिया लेगा ही लेगा, और इंडिया एक्सपेक्ट करता है कि यूएसए से हम लोगों को कुछ यहाँ पे वेवर मिल सकता है, क्योंकि काटसा के अंदर वेवर का प्रोविजन भी है। उसके अलावा इंडिया और रशिया के बीच में जो है two two plus two ministerial dialogue भी जो है हम लोग होल्ड करने वाले हैं, इसको भी शेड्यूल कर दिया गया है। टू प्लस टू जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मतलब स्ट्रेटेजिक और डिफेंस लेवल पे, स्ट्रेटेजिक डिफेंस और you know economic level पे एक एक बहुत इंपॉर्टेंट डायलॉग होता है, जिसमें दो मिनिस्टर रशिया से होंगे, दो मिनिस्टर इंडिया से होंगे और ये रेगुलर बेसिस पे आपस में मीट करेंगे। तो मतलब ये है ना कि जैसे कहते हैं ना कि दोस्ती को रिश्तेदारी में बदलने वाली बात होती है, तो यहाँ पे ना दोस्ती रिश्तेदारी में बदली जाती है। तो दो लोग उधर से आते हैं, दो लोग इधर से जाते हैं और रिश्तेदारी हो जाती है पक्की। अभी इंडिया जो है वो जापान के साथ टू प्लस टू करता है और इंडिया और यूएसए के साथ भी टू प्लस टू मिनिस्ट्रियल करता है। ठीक है, रशिया के साथ अभी हमारा नहीं हुआ टू प्लस टू, लेकिन डेफिनेटली हम लोग करने वाले हैं। उसके अलावा अफगानिस्तान के इशू भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। जैसे अफगानिस्तान में जो प्रॉब्लम क्रिएट हुई है तो उसकी वजह से रिफ्यूजी क्राइसिस हो, चाहे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम हो या चाहे ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं ये इंडिया को भी इंपैक्ट करने वाली है। और अगर हम रशिया से जो भी इक्विपमेंट वगैरह लेते हैं तो मेक इन इंडिया प्रोग्राम के थ्रू लेते हैं। तो रशिया हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ इक्विपमेंट ही नहीं देता दोस्तों, रशिया हम लोगों को टेक्नोलॉजी भी देता है। और ब्रह्मोस का तो आपको पता ही होगा, है ना, दुनिया की सबसे एडवांस्ड क्रूज मिसाइल है। क्रूज मिसाइल है भैया, दुश्मनों के छक्के छुड़ा देगी। ये इंडिया ने रशिया के साथ मिलके ही इसको बनाया है। Are you getting this point? तो टेक्नोलॉजी भी रशिया जो है इंडिया को ट्रांसफर करता है सिर्फ और सिर्फ। और जैसे हमारे जो टी नाइनटी टैंक्स हैं वो भी हम लोग रशिया से ही लिए हैं। हमारे इंडिया में अभी फोर्टीन सबमरीन्स काम कर रही हैं, जिनमें से नाइन जो है वो रशियन है। अभी इंडिया का जो एयरक्राफ्ट कैरियर है I N S Vikramaditya, वो भी हम लोगों ने रशिया से लिया है। तो रशिया के ऊपर हमारी डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा है और रशिया की भी हमारे ऊपर है देखा जाए तो, है ना।
चलिए अगली जो बात है, कोई खास न्यूज़ नहीं है, छोटी सी न्यूज़ है, लेकिन वो है Physical Hearing को लेकर। सुप्रीम कोर्ट में पिछले साल मार्च के समय से ही जो है वो हियरिंग बंद पड़ी थी, लेकिन ऐसा कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, अभी रमन्ना जी ने एक नोटिफिकेशन इशू किया है कि कहा है कि फर्स्ट ऑफ सितंबर से Physical Hearing भी हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे लॉयर्स और जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया है उनकी डिमांड आ रही थी कि आप प्लीज़ हियरिंग शुरू कर दीजिए, क्योंकि देखिए बहुत सारे लॉयर्स ना बेचारे वो क्या है अनएम्प्लॉयड हो गए हैं। अभी सभी लॉयर्स तो ऑनलाइन नहीं कर पा रहे हैं, हियरिंग वगैरह उनको नहीं पता है तो टेक्नोलॉजी का वो सब सारी सारी चीज़ें, तो उनका कहना था कि अभी तो कोरोना के केस कम हो गए हैं तो प्लीज़ आप जो है शुरू कर दीजिए। तो अभी डेफिनेटली हम लोग शुरू करने वाले हैं। तो अभी जो है हाइब्रिड सिस्टम हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ट्यूसडे टू थर्सडे जो है हम लोग ऑनलाइन भी शुरू करेंगे, बीच बीच में जो है ऑफलाइन, तो वर्चुअल और, और फिजिकल दोनों हियरिंग होने वाली हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी कोई भी बहुत बड़ी चीज़ होती है ना, जैसे इस बार कोरोना हुआ तो हमारे स्ट्रक्चरल चेंजेस होते ही होते हैं। हमारे जुडिशरी में भी स्ट्रक्चरल चेंजेस हुए हैं। बहुत सारी कंट्री जैसे ब्रिटेन हुआ, अमेरिका हुआ, जापान हुआ, वो लोग पहले से ही वर्चुअल हियरिंग करते हैं, लेकिन हमारी कंट्री में अभी लोग हम लोग ना वर्चुअल हियरिंग का एक कॉन्सेप्ट नहीं था, जिसकी वजह से थोड़ा सा आप ये कह सकते हो जुडिशियल प्रोसेस थोड़ा स्लो था। अगर वर्चुअल हियरिंग करने लगेंगे जजेस लोग तो डेफिनेटली जो है एक तो जुडिशियल सिस्टम के अंदर एक नया सिस्टम ऐड होगा और ऊपर से जस्टिस डिलीवरी सिस्टम जो है फास्ट हो सकता है। तो बहुत जरूरी है, क्योंकि डिजिटल इंडिया की हम लोग बात करते हैं, ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड और टेक्नोलॉजी एरा की हम लोग बात करते हैं, तो हमें अपने जस्टिस सिस्टम के अंदर भी टेक्नोलॉजी को लेके आना चाहिए। तो ये भी पॉइंट जो है इस तरह के आप अपने मेंस के एग्जाम आंसर में डेफिनेटली मेंशन कर सकते हो, ठीक है। तो ये रहा पूरे का पूरा डिजिटल इंडिया के तहत। तो वैसे भी हम लोग जो है कोर्ट्स वगैरह को मॉडर्नाइज कर ही रहे हैं, तो ये पूरा चल थोड़ा खास इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कुछ स्टैंडर्ड ऑफ प्रोसीजर मतलब एसओपी जो है इशू किया है, उन्होंने कहा है कि मास्क पहनना बहुत मैंडेटरी रहेगा, हैंड सैनिटाइजर का बार बार यूज़ कीजिए और फिजिकल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स को भी अगर आप फॉलो करोगे तो Physical Hearing जो है अभी पॉसिबल है, क्योंकि दिल्ली में केस ज़्यादा नहीं आ रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट की जो है वो बेंच वो दिल्ली में ही है, कहीं और तो है नहीं, है ना। चलिए अगली जो न्यूज़ है वो है नीति आयोग। नीति आयोग की न्यूज़ नीति आयोग की नहीं है, लेकिन नीति आयोग ने कुछ बोला है उसको लेके है। तो ये दो आर्टिकल हैं, दोनों आर्टिकल को मैंने एक साथ में कंबाइन किया है, इसको देख के देखते हैं क्या है। वैसे तो इकोनॉमी का आर्टिकल है और इकोनॉमी का आर्टिकल देखिए सबको समझ में नहीं आता। इकोनॉमी का आर्टिकल उसको ही समझ में आता है जिसको इकोनॉमी के बेसिक्स क्लियर हों, है ना। अदरवाइज तो इकोनॉमी का आर्टिकल को लोग जनरली अवॉइड करते हैं, स्टूडेंट्स भी, है ना, क्योंकि लेकिन पहले आप इकोनॉमी के बेसिक्स कवर कीजिए। इसके लिए आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की एनसीईआरटी जो है पढ़ सकते हो, मैक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है, आप उसको वहां से शुरुआत कर सकते हो, ये स्टार्टिंग पॉइंट आपका रहेगा। उसके अलावा कभी भी अगर आप न्यूज़पेपर में इकोनॉमी सेक्शन पढ़ते हो तो ना अपना गूगल हमेशा खोल के रखिए। कोई भी नई अगर आपको टर्म मिलती है तो उसको एक गूगल पे आप थोड़ा सा खोल के देख लिया करो। अगर आप एक नोटबुक भी मेंशन कर सकते हो, एक अलग से छोटी सी नोटबुक जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमिक टर्म्स का जो है एक बिल्कुल ब्रीफ मीनिंग आप वहां पे लिख सकते हो, है ना। तो इस तरह से आपका दो तीन महीने आपको लगेगा अगर आप फ्रेशर हो, लेकिन धीरे धीरे आपको इकोनॉमिक आर्टिकल भी समझ में आने लगेंगे। लेकिन ठीक है, मैंने क्योंकि इंपॉर्टेंट है तो मैंने इसको भी यहाँ पे इंक्लूड कर दिया है, अदरवाइज मैं अवॉइड कर सकता था, बट ठीक है, कुछ बच्चे की इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग है तो वो तो कर ही लेंगे इसको।
चलिए देखिए, इंडिया ने जो है अभी एक स्कीम चलाई, मामला पूरा यहाँ से शुरुआत होता है, नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन, बहुत ही एक एम्बिशियस स्कीम है और 6 लाख करोड़ रुपए, मतलब देख लीजिए अब इसमें कितनी जीरो आएंगी, आप बता भी नहीं सकते हो। 6 लाख करोड़ रुपए का जो है ये एस्टिमेट लगाया गया है और 4 साल में ये जो स्कीम है नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन। अब देखिए इसका पूरा थोड़ा मतलब आपको मैं बता देता हूं। जो ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट है, ब्राउन फील्ड, ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट दोस्तों वो प्रोजेक्ट होते हैं जो ऑलरेडी शुरू हो चुके होते हैं, लेकिन वो किसी वजह से उनका काम रुक गया है, तो उसके ऊपर जो है आप फिर से जो है उसको मॉडर्नाइज करते हो, उसको एक्सपेंड करते हो। That is the meaning of brown field project. Apart from this we have another project also which is called green field. Green field में आप बिल्कुल नए सिरे से, बिल्कुल ग्राउंड लेवल से कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करते हो, लेकिन ब्राउन फील्ड में ऑलरेडी वहां पे प्रोजेक्ट होता है, आप उसको एक्सपेंड करते हो या उसको लीज पे लेते हो, उसको बोलता है ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट। इंडिया में जो अभी बहुत सारे ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट हैं, या तो उनका काम रुका हुआ है या बहुत स्लो पेस में चल रहा है। स्पेशली आप इलेक्ट्रिसिटी वाले डिपार्टमेंट में देख लीजिए, रोड वाले डिपार्टमेंट में देख लीजिए, ठीक है, या फिर नॉर्मल जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, रेलवे वगैरह, यहाँ पे बहुत ज्यादा काम रुका हुआ है। तो सरकार ने कहा है कि ये जो ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट हैं, यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर को हम लोग एंगेज करेंगे और ताकि प्राइवेट सेक्टर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करे। अब जब प्राइवेट सेक्टर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेगा तो उनको तो बेनिफिट होगा ही होगा, साथ के साथ सरकार को भी रेवेन्यू मिलेगा। लेकिन यहाँ पे आप एक चीज इंपॉर्टेंट जो है वो पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट यहाँ पे जरूर करेगा, लेकिन उनको सिर्फ रेवेन्यू राइट मिलेगा दोस्तों, ओनरशिप राइट नहीं मिलेगा। मतलब वो उस प्रोजेक्ट के ओनर नहीं है, उस प्रोजेक्ट को मेंटेन करेंगे, उसको बनाएंगे, उसको चलाएंगे और उससे जो रिवेन्यू मिलेगा सिर्फ वो उनको मिलेगा, ओनरशिप बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। तो ये ध्यान रखना है आपने, एग्जाम में अगर आ जाए they are not getting the ownership but only the revenue rights, ठीक है। इंडिया में कई सारे ऐसे मॉडल हैं जिसके थ्रू हम इसको अप्लाई करते हैं, पीपीपी जिसे बोलते हैं, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, है ना। जैसे एक तो ऑपरेट मेंटेन ट्रांसफर हो गया, टोल ऑपरेट ट्रांसफर हो गया and operations maintenance and the development हो गया। ज्यादातर जो ये ऑपरेट मेंटेन ट्रांसफर होता है और ये टोल ऑपरेट होता है, हम लोग ये बेसिकली रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में ज्यादा इसका यूज करते हैं। और ये ऑपरेशंस मेंटेनेंस डेवलपमेंट है, ये बेसिकली ज्यादातर हम लोग इलेक्ट्रिसिटी में ही जनरेट करते हैं। एनीवेज, लेकिन इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कौन करेगा, इतनी बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट जो है कौन करेगा, कहां से आप इन्वेस्टर लेके आओगे, कहां से आप इतने पैसे लेके आओगे। इसके लिए हमारे पे हमारे पास जो है कुछ ट्रस्ट होते हैं जिसे कहा जाता है रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट और इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। ये बहुत बड़ी ट्रस्ट होती है दोस्तों, ये म्यूचुअल ट्रस्ट, म्यूचुअल जो आपका फंड होता है ना, म्यूचुअल फंड के जैसी ही होती है, जस्ट लाइक म्यूचुअल फंड। इसमें आपके जैसे मेरे जैसे बहुत सारे लाखों इन्वेस्टर जो है थोड़ा थोड़ा पैसा लगाते हैं इन ट्रस्ट के अंदर, और ये ट्रस्ट जो है आपके बिहाफ पे इन प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट करती हैं। वहां से जो रिवेन्यू आता है ये लोगों के साथ शेयर करती हैं। तो it is just like mutual fund, बोलते हैं ना म्यूचुअल फंड सही है, तो इसी तरह से जो इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है ये भी कहीं ना कहीं सही है। तो सरकार ने कहा है कि ये सारी की सारी कंपनी यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगी, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे एक है, अब ऐसा तो नहीं कि ये जो इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट हैं ये सभी की सभी सक्सेसफुल हो जाएंगी, हो सकता है कि ये बैंकरप्ट भी हो जाएं, हो सकता है ये जो है लॉस में चली जाएं। लेकिन अगर ये जब बैंकरप्टसी अगर हो गया उसके बाद इनका क्या सॉल्यूशन होगा? उसके लिए हमारे पास होता है IBC, insolvency and bankruptcy code. तो कोई भी ऐसी कंपनी जो बैंकरप्ट हो जाती है, जो अपना पैसा चुका नहीं पाती है, वो IBC कोड के तहत अपने सॉल्यूशन कर सकती है। जैसे मान लो किंगफिशर कंपनी है, अगर वो बैंकरप्ट हो गई है तो वो डिक्लेयर कर सकती है कोर्ट में जाके कि I am bankrupt, और उसके एसेट्स वगैरह बेचे जा सकते हैं और उनके एसेट को बेच के इन्वेस्टर्स को पैसा दिया जा सकता है। कई बहुत सारे प्रोविजन होते हैं IBC के अंदर। IBC को इसलिए किया गया था 2016 में ताकि इंडिया में जो ये प्रोसेस है वो आसान हो सके, प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा इन्वेस्ट कर सके और फॉरेन से भी हम लोगों को इन्वेस्टमेंट आ सके, है ना। देखिए यार, मतलब सीधी सी बात, अगर कोई कंपनी बंद होने वाली है, वो बेचारी पैसा नहीं चुका पा रही है, तो इससे अच्छा है कि उसको बंद कर दिया जाए पूरी तरह से और उसको जाने दीजिए दिया जाए, रादर देन हम उसको यहाँ पे कानून के चक्कर में जो है उसको फंसा के रखें सालों साल बेचारों के उनके ऊपर जो है एक्टिविटी चलती रहती है। इसकी वजह से हमारे इंडिया में जो स्टार्टअप्स कल्चर है ना और जो एंटरप्रेन्योरशिप कल्चर है वो डेवलप नहीं हो पाता है, क्योंकि एंट्री तो वो कर सकते हैं लेकिन एग्जिट नहीं कर सकते, और IBC जो है उनको एग्जिट रूट प्रोवाइड कराता है। आप आइए बिजनेस कीजिए, अगर आपका बिजनेस चलता है तो वेल एंड गुड है, बिजनेस नहीं चलता है तो आप निकलिए आराम से बाहर अपने एसेट्स वगैरह को बेच के। तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है इससे अच्छा होता है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बस ठीक है, अगर ध्यान आ गया तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस आप ये बता दीजिए कौन पब्लिश करता है, है ना, बस नाम बता दो कमेंट सेक्शन में, मजा ही आ जाएगा। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस अभी इंडिया में क्या है, जो कंपनी अपना लोन वगैरह नहीं चुका पाती है, इंटरेस्ट नहीं चुका पाती है, उसके लिए हमारे पास दो एक्ट हैं, सरफेसी एक्ट है और एक हमारे recovery and the debt bankruptcy act है। तो ये जो भी इन्वेस्टमेंट कंपनी होंगी जिसके बारे में मैंने आपको बताया, जो म्यूचुअल फंड के जैसे काम करती हैं इन्वेस्टमेंट कंपनी, वो इन एक्ट के अंदर में तो है ही, लेकिन नीति आयोग ने कहा है कि आप उनको IBC के अंदर भी लेके आइए। अभी तक वो IBC के अंदर नहीं है, तो अगर उनको IBC में लेके आएंगे तो ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट कंपनियां इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर इन्वेस्ट करेंगी, सरकार को रेवेन्यू जनरेट मिलेगा और इंडिया का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डेवलप होगा। बस पूरे का पूरा मामला यही था। उन्होंने नीति आयोग ने कहा है कि आप उनको IBC के अंदर भी लेके आइए, जिसकी वजह से उनको एंकरेजमेंट मिलता है, जिसकी वजह से उनको इंस्पिरेशन मिलता है अपना पैसा इन्वेस्टमेंट करने का। उनको पता है कि अगर बाई चांस कल को आप बैंकरप्ट हो गए, आपको नुकसान हो गया, तो कम से कम आपके पास एक कानून के तहत एक you know exit का रास्ता तो है। ये थोड़ी सी थोड़ी न्यूज़ थी, आप इसको थोड़ा और डिटेल में पढ़ना है तो आर्टिकल को पढ़ सकते हो, अदरवाइज इसका पूरा क्रक्स यही था। तो विजय विजय माल्या जैसे लोग जो किंगफिशर वगैरह को चलाते थे, है ना, IBC के तहत वो लोग इजीली एग्जिट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो ये तो पूरा का पूरा थोड़ा सा मामला। अभी देख लेते हैं हम लोग ऑयल पाम को लेके। देखिए मोदी जी ने कुछ टाइम पहले एक स्कीम चलाई थी जिसे कहा गया था कि उन्होंने कहा था कि हम इंडिया में ऑयल पाम को की प्रोडक्शन को बढ़ाएंगे। तो national mission on edible oil palm N M E O, ठीक है, ये स्कीम चलाई थी। इसका जो इन्होंने बजट रखा था वो रखा था ग्यारह हजार करोड़। देखिए दुनिया का सबसे बड़ा कंज्यूमर है India when it comes to vegetable oil. इस वेजिटेबल ऑयल में से भी जो ज़्यादातर है वो पाम ऑयल होता है। और दोस्तों पाम ऑयल में मतलब इसका साठ से पैंसठ percent, sixty two sixty five percent हम लोग पाम ऑयल करते हैं। और इसका मतलब लगभग निन्यानवे परसेंट हम लोग इंपोर्ट करते हैं मलेशिया से और इंडोनेशिया से। सोचने की बात है, इंडिया एक परसेंट से भी कम डोमेस्टिक पाम ऑयल प्रोड्यूस करता है। और दोस्तों मलेशिया के साथ हमारे रिलेशन कोई खास नहीं है, ये मैं आपको बता दूं। मलेशिया और पाकिस्तान काफ़ी क्लोज हैं रिलेशनशिप में, और अमेरि और मलेशिया के काफ़ी उनके प्रेसिडेंट वगैरह के बयान आते रहते हैं इंडिया के अगेंस्ट में। तो इंडिया ये भी चाहता है कि मलेशिया के ऊपर हमारी डिपेंडेंसी कम हो, क्योंकि मलेशिया ऑयल पाम को लेकर कई बार हम लोगों को ब्लैकमेल भी करने की कोशिश करता है। तो ये पूरे का पूरा मामला था, ये स्कीम हम लोगों ने चलाई थी। लेकिन देखिए किस लिए यूज होता है वेजिटेबल ऑयल, डिटर्जेंट वगैरह बनाने के लिए, प्लास्टिक्स, बायोफ्यूल्स और कॉस्मेटिक्स। ये भी आपको Prelims में पूछ सकते हैं कि वेजिटेबल ऑयल जो है किस चीज़ में हम लोग यूज करते हैं। तो ये देखिए पूरे का पूरा ये मामला था। इसकी वजह से तो सरकार ने जो है हम स्कीम लेके आए थे कि हम लोग ऑयल प्रोडक्शन बढ़ाएंगे, लेकिन उसका मेन फोकस कहाँ पे रहेगा, अंडमान में रहेगा, निकोबार में और नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में रहेगा। तो ये पूरी पूरी स्कीम थी। लेकिन जैसा कि हमेशा ही होता है, कोई भी स्कीम फुल प्रूफ नहीं होती है, उसके अंदर कुछ ड्रॉबैक्स होते हैं, कुछ लूप होल्स होते हैं। ऐसे ही ड्रॉबैक्स दोस्तों यहाँ पे भी हैं। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इस ऑयल जो इस स्कीम से अगर हम लोग प्रोडक्शन बढ़ाएंगे तो मोनोकल्चर को बढ़ावा मिलेगा। मोनोकल्चर मतलब पूरी की पूरी जगह एक ही क्रॉप हो जाएगी, जिसकी वजह से नुकसान होता है। ऊपर से जो ऑयल पाम है ना, ये दोस्तों इंडिया की इंडिजिनस स्पीसीज नहीं है, ये इन्वेजिव स्पीसीज है जो बाहर की कंट्री से ये इंडिया के अंदर उसको इंट्रोड्यूस किया गया है। तो इसकी वजह से जो हमारे इंडिजिनस स्पीसीज हैं उनको खतरा होगा। दूसरी बात, ऑयल प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए आपको फॉरेस्ट को काटना पड़ेगा, क्योंकि आपको एरिया बड़ा करना है, तो जो नेचुरल हैबिटेट है एंडेंजर्ड वाइल्ड लाइफ हो जाएगा, है ना, जो हमें वो हमारी बायोडाइवर्सिटी को खतरा हो जाएगा। ऊपर से जो वहाँ के ट्राइबल लैंड के जो उनके ओनरशिप राइट है उनके ऊपर भी खतरा है। और क्योंकि जो रेन फॉरेस्ट का जो है हम लोग डिस्ट्रक्शन करेंगे तो इस वजह से नेटिव बायोडाइवर्सिटी। तो कहने का मतलब पूरे का पूरा ये है कि एक्सपर्ट्स ने ये कहा है कि अगर सर आपने ऑयल पाम की प्रोडक्शन को बढ़ाया तो इकोलॉजिकल डिस्ट्रक्शन तो होगा ही होगा, कम्युनिटी राइट्स भी जो हमारे कम्युनिटी के लैंड राइट्स हैं उनको भी हम लोग नेगेटिव इंपैक्ट कर देंगे। तो उनका कहना है कि ये स्कीम आप प्लीज़ लागू मत कीजिए। लेकिन सरकार ने कहा है कि ऐसा कुछ नहीं है, हम लोगों ने ऑलरेडी स्टडी कर लिया है, इतने ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट इसके नहीं होंगे। ऑलरेडी पहले से ही जो एग्रीकल्चर लैंड है उसके ऊपर ही हम लोग ऑयल को, पाम को ग्रो करने वाले हैं। ठीक है, अगली जो न्यूज़ आती है वो एक, एक एडिटोरियल पेज से ही लिया गया है, बहुत ज़्यादा बड़ी न्यूज़ नहीं है।
छोटी न्यूज़ है, लेकिन छोटी है लेकिन इंपॉर्टेंट है। देखिए, उत्तराखंड वगैरह में बहुत सारे हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट्स लगाए जाते हैं और अभी आपको पता है कि चमोली डिस्ट्रिक्ट में कितना बड़ा है ना एक अभी क्राइसिस हुआ था, है ना, और जिसकी वजह से वहाँ पे दो बड़े बड़े डैम, वो वीडियोस वगैरह आप सबने देखी होंगी किस तरह से डिस्ट्रॉय हो गए थे बिल्कुल एकदम देखते देखते विद इन सेकेंड्स, और वो फ्लड वाला फ्लड वहाँ पे आ गया था उसके बाद। तो ये जो हमारा उत्तराखंड वाला प्रॉपरली उत्तराखंड हिमाचल वाला हिमालयन जो भी रीजन्स हैं, स्पेशली उत्तराखंड और हिमाचल काफ़ी ज़्यादा प्रोन है डिजास्टर्स के, है ना, अर्थक्वेक प्रोन है और बहुत ज़्यादा यहाँ पे आपने देखा ही होगा लैंडस्लाइड वगैरह, एवलांच है ना, बहुत ज़्यादा आता है। तो इतने सेंसिटिव एरिया में इतने बड़े बड़े हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स को लगाना जो है वो इट इज़ नॉट गुड, ऐसा एक्सपर्ट्स का मानना है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जो हम लोग करते हैं, एनवायरमेंट और इकोलॉजिकल डिस्ट्रक्शन यहाँ पे करते हैं। केदारनाथ में 2013 में जो फ्लड आया था उसने भी हमें यही बताया था कि ये एरिया सुटेबल नहीं है बड़े बड़े प्लांट्स के लिए, लगाने हैं तो छोटे छोटे लगा लो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट लगाने के लिए मना कर दिया था। लेकिन आप एक चीज और देखिए, क्लीन इंडिया जो क्लीन गंगा जो प्रोग्राम है इंडिया गवर्नमेंट का, वो बहुत ही एक एम्बिशियस प्रोग्राम है, सरकार इसके ऊपर काफी ज्यादा फोकस करती है। और क्लीन गंगा प्रोग्राम हमारा नमामि गंगे, वो हमारे हाइड्रो प्रोजेक्ट से डायरेक्ट रिलेटेड है। अगर आपको गंगा को क्लीन रखना है, अगर आपको गंगा की हेल्थ प्रॉपर रखनी है, तो उसके लिए जो पानी होता है ना गंगा का, वो अनइंटरप्टेड होना चाहिए। और लेकिन हाइड्रो पावर प्लांट से हम लोग क्या करते हैं, उसको इंटरप्ट कर देते हैं, तो इसके अंदर जो फिश वगैरह होती है, जो मरीन लाइफ होती है, वो पूरी डिस्टर्ब हो जाती है। इसकी वजह से हमारी गंगा का जो फ्लो है वो तो कम होता ही होता है, उससे उसकी ओवरऑल हेल्थ भी कमजोर हो जाती है। तो हमारी जो वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री है, जो क्लीन नमामि नमामि गंगे प्लान को देखती है, इसको अपोज कर रही है। लेकिन हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ पावर है वो कह रही है कि नहीं नहीं आप इन प्रोजेक्ट को लगाइए, क्योंकि देखिए यार सीधी सी बात है, ये मतलब हिमाचल और उत्तराखंड में भी लोगों को बिजली तो चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी तो चाहिए, लेकिन जो हम यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं वो सिर्फ हम उन्हीं के लिए नहीं करते हैं। हिमाचल में जो प्रोड्यूस होती है इलेक्ट्रिसिटी वो हरियाणा को भी मिलती है, पंजाब को भी मिलती है, उत्तराखंड में जो प्रोड्यूस होती है वो उत्तर प्रदेश को भी मिलती है। तो इसीलिए, और ये क्लीन भी है, पोल्यूशन क्रिएट नहीं करती हैं, तो नेगेटिव इंपैक्ट तो है ही, पॉजिटिव इंपैक्ट भी है। और सरकार एक बीच का रास्ता अपनाना चाहती है। सरकार ने ये, सरकार ये कह रही है कि हम कोई नया प्रोजेक्ट नहीं लगाएंगे, लेकिन जो प्रोजेक्ट ऑलरेडी चल रहे हैं जिनकी 50-60% कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन हो चुकी है, कम से कम वो तो हमें लगाने दीजिए। तो ऐसा सुप्रीम कोर्ट में सरकार ने बोला है। तो ये थोड़ा सा मामला है आपका जीएस पेपर 3 से जो आप इसको कवर करोगे एनवायरनमेंट वाले पोर्शन से, और जीएस पेपर जो है 3 में आप इसको इंफ्रास्ट्रक्चर वाले प्रोजेक्ट में भी कवर कर सकते हो, तो जहां आपका मन करे उसको कर सकते हो। और इवन जीएस 1 में भी आप इसको ज्योग्राफी वाले पोर्शन से भी जोड़ के देख सकते हो, है ना। चलिए आज का जो editorial है उसको देख लेते हैं एक बार। अफगानिस्तान इंडिया के रिगार्डिंग ये है, आप बहुत बार पढ़ चुके होंगे, इसके बारे में सुन चुके होंगे और सुन सुन के पक भी चुके होंगे, लेकिन थोड़ा सा 10 मिनट मेरे साथ बने रहिए, 5-7 मिनट थोड़ा सा और मैं आपको इसके बारे में बताना चाहता हूं। देखिए, जो अफगानिस्तान में जो हिस्ट्री हुआ वो तो अलग बात है, तालिबान कहाँ से पैदा हुआ नहीं हुआ, वो पाकिस्तान के साथ हुआ क्या रिलेशन है, उसके बारे में मैं यहाँ पे बात नहीं करने वाला हूँ, वो हमें सबको पहले से पता ही है। मैं बात ये करने वाला हूँ कि जब अभी तालिबान में, अभी अफगानिस्तान में तालिबान का कंट्रोल हुआ तो इंडिया ने वहां पे पूरी तरह से पुल आउट कर दिया। पुल आउट इन द सेंस कि इंडिया ने अपनी एम्बेसी को पूरी तरह से बंद कर दिया। पहले कंदाहार में बंद किया, उसके बाद एंड में जो है काबुल में बंद किया, और सिर्फ एम्बेसी को नहीं कंसुलेट को भी बंद कर दिया। तो इसका मतलब ये है कि इंडिया गवर्नमेंट की तरफ से इस समय वहां पे कोई भी रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। लेकिन अगर आप ईरान का एग्जांपल लीजिए, चाइना का एग्जांपल लीजिए, रशिया का एग्जांपल लीजिए, इन्होंने अपनी एम्बेसीज को बंद नहीं किया क्योंकि इन्होंने तालिबान के साथ नेगोशिएशन किया। इवन अमेरिका जो तालिबान के साथ 20 साल तक लड़ता रहा, उसने भी अपने कॉन्सुलेट को बंद नहीं किया। अभी भी यूएसए का वहां के काबुल एयरपोर्ट के ऊपर एक कॉन्सुलेट है, ताकि लोगों को इन्फॉर्मेशन वगैरह चाहिए तो कम से कम वहां जाके ले सकते हैं। तो इंडिया को कम से कम एक कॉन्सुलेट तो रखना चाहिए था, कम से कम एयरपोर्ट के ऊपर ही रखते ताकि अच्छे से इवैक्यूएशन हो सकती। तालिबान ने भी इंडिया को बार बार कहा कि आप हमारे यहाँ पे स्टे कर सकते हैं। देखिए प्लीज तो नहीं कहे तो मैंने अपनी तरफ से लिख दिया है। तालिबान ने इंडिया को एश्योरेंस दिया था सेफ्टी के लिए कि आप इंडिया में बने रहिए, अपनी एम्बेसी को बंद मत कीजिए, हम आपको आपको जो है किसी भी तरह से नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। लेकिन उसके बावजूद भी इंडिया वहां से बाहर हो गया है। देखिए तालिबान के ऊपर दोस्तों आप भरोसा नहीं कर सकते, वो कहता कुछ है करता कुछ है, है ना। तो इसलिए थोड़ा सा वहां से निकलना मेरे पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक ही था। आगे देखते हैं, अगर तालिबान का थोड़ा रवैया अच्छा रहता है, एटीट्यूड अच्छा रहता है, तो उसके साथ हम एंगेज दोबारा से कर सकते हैं। एनीवेज, करंट स्टेटस ये है कि इंडिया, अगर हम जियोपॉलिटिक्स की बात करें तो अफगानिस्तान के अंदर इंडिया कोई मेजर प्लेयर नहीं है। हमारी प्रेजेंस वहां पे जरूर है, लेकिन बहुत बड़ा प्लेयर हम वहां पे नहीं है, क्योंकि हमारी जो भी फॉरेन पॉलिसी रही है अफगानिस्तान को लेके वो नेशनल इंटरेस्ट बेस्ड नहीं रही है। हमारी जो भी फॉरेन पॉलिसी अफगानिस्तान में रही है वो रही है यूएसए के अकॉर्डिंग। जैसा जैसा यूएसए ने बोलता रहे इंडिया वैसा वैसा करता रहा। हमारी वहां पे इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी नहीं है, ये बात सबको पता है। ये इंडिया की सरकार खुद एक्सेप्ट करती है कि चाइना, अफगानी जो अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी होती है उसके अकॉर्डिंग सिंक करके हम अपनी पॉलिसी को वहां पे चलाते हैं। और वहां की जो अफगान गवर्नमेंट है इंडिया को उसको सपोर्ट करता है। क्यों करता है? क्योंकि अमेरिका उसको सपोर्ट करता है। अमेरिका की वजह से हम लोग उसको सपोर्ट करते हैं। पहले हमने करजाई को सपोर्ट किया, अभी हम लोगों ने घानी को सपोर्ट किया, क्योंकि अमेरिका उसको सपोर्ट करता था। दोस्तों एक बात इंटरेस्टिंग यहाँ पे देखने को है कि ईरान जो है वो एक शिया मेजोरिटी कंट्री है। इराक के अंदर जो है वो सुन्नी, तालिबान जो है वो सुन्नी एक इस्लामिस्ट ग्रुप है। उसके बावजूद भी इन्होंने आपस में नेगोशिएशन किया, जबकि एक दूसरे से पसंद नहीं करते हैं बिल्कुल भी, लेकिन इंडिया को नेगोशिएशन करना चाहिए था, कुछ लोगों का ऐसा मानना है। एनीवेज, इंडिया ने घानी के ऊपर ज्यादा ट्रस्ट किया, डेफिनेटली। घानी जो है ना, देखिए किसी एक आदमी के ऊपर ट्रस्ट करना थोड़ा सा कई बार रिस्की हो जाता है। घानी बहुत पढ़े लिखे आदमी हैं, एकेडमिकली बहुत साउंड है। इन्होंने एक बुक भी लिखी है, बुक का नाम थोड़ा मेरे ध्यान नहीं है, कि how to save failed states ऐसे करके कुछ है, failed states, how to recover failed states and all that. लेकिन भाई ने बुक तो लिख दी लेकिन इंप्लीमेंट नहीं कर पाए। एडमिनिस्ट्रेशन बहुत खराब था, ऊपर से करप्ट भी थे। इंडिया ने अफगानिस्तान के अंदर तीन बिलियन डॉलर खर्चा किया, जो बहुत थोड़ा बहुत पैसा नहीं होता, बहुत बड़ी रकम होती है। इससे हम लोगों को वहां का गुडविल तो जरूर मिला, लेकिन वहां की पॉलिटिकल गेन नहीं मिला, क्योंकि दोस्तों इंडिया का जो तीन बिलियन डॉलर है ना, ये वहां पे छोटे छोटे प्रोजेक्ट में है, बड़े बड़े प्रोजेक्ट में नहीं है। स्कूल बना दिया, कोई ऐसे कुछ और, कोई कोई मदरसा बना दिया है ना, कुछ हॉस्पिटल बना दिया, छोटे छोटे प्रोजेक्ट में है, बड़े प्रोजेक्ट में नहीं है। तो इंडिया ने जो शुरू से अपनी इन्वेस्टमेंट की है वो इस तरह से की थी गुडविल के लिए, क्योंकि बड़ा प्लेयर है नहीं, और घानी के ऊपर भरोसा करके थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया हम लोगों ने, क्योंकि घानी थोड़ा करप्ट भी निकला और कमजोर लीडर निकला। हमने ये इतना उम्मीद नहीं था घानी से, किसी को भी नहीं था। खैर, तो इंडिया क्या कर सकता था? इंडिया ने तालिबान के साथ एंगेज तो जरूर किया, लेकिन काफी बाद में किया, बहुत पहले करना चाहिए था। सी और सीनियर तालिबान के साथ हम लोगों ने वैसे ही अगर किया भी है हम लोगों ने बाद में कॉन्टैक्ट, तो वो सीनियर लीडर के साथ नहीं किया, जूनियर लीडर के साथ ही करते रहे, जिसकी वजह से प्रॉब्लम इतनी यहाँ तक पहुंच गई है ना। ईरान ने भी उसके देख मैंने आपको बता दिया कि ईरान ने भी उसके साथ बातचीत किया था। देखिए, इंडिया हमेशा से ही तालिबान के साथ बातचीत करने से बचता रहा है। देखो दोस्तों, एंगेजमेंट करने का मतलब ये नहीं है कि आप उसकी अथॉरिटी को मान रहे हो। Engagement does not mean endorsement. ये स्टेटमेंट आप अपनी नोटबुक में लिख लीजिए, बिल्कुल आपके काम आएगी एग्जाम में, सिर्फ इस एग्जाम्पल में नहीं, किसी भी एग्जाम्पल में काम आ सकती है। Engagement does not mean endorsement. अगर आप तालिबान के साथ एंगेज हो रहे हो, इसका मतलब ये नहीं है कि आप तालिबान के एजेंडा को सपोर्ट कर रहे हो। देखिए, इंडिया के हिसाब से आपका एग्जाम्पल देता हूं। कास्ट सिस्टम है इंडिया में, है ना, सभी चाहते हैं कि कास्ट सिस्टम दूर हो, इक्वालिटी हो, वो सारी की सारी चीजें, जस्टिस मिले। अब इंडियन गवर्नमेंट कास्ट सिस्टम को रिकॉग्नाइज करती है। रिकॉग्निशन का दोस्तों मतलब ये नहीं है कि हम लोग कास्ट सिस्टम को प्रमोट करते हैं। इसी तरह से अगर आप तालिबान के साथ एंगेज होते हो, इसका मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि आप तालिबान को प्रमोट करते हो। एंगेज होने में कोई बुराई नहीं है, क्योंकि देखिए प्रैक्टिकल बात है भैया, तालिबान वहां पे एक फोर्स है और फोर्स के साथ आपको वहां पे बातचीत करनी ही पड़ेगी। तो इंडिया के एक्शन को जस्टिफाई भी किया जाता है कई तरीके से। कैसे? देखिए, इंडिया में कहा जाता है कि इंडिया के कॉन्सुलर वहां पे होने चाहिए थे। देख, अगर इंडिया के कॉन्सुलर अगर होते भी वहां पे तो भी क्या ही उखाड़ लेते, सोचने की बात है। तो अगर वो देखो घर से तो बाहर निकल नहीं सकते थे ऑफिस से, क्योंकि उनकी जान को खतरा था। और अगर आपका दोस्तों ऑनलाइन काम ही करना है तो वो तो आप कहीं से भी कर सकते हो।
तो एम्बेसी खोल के रखना या कॉन्सुलेट खोल के रखना कोई बहुत बड़ी हेल्प नहीं थी, ऐसा मानना है कुछ एक्सपर्ट्स का। इंडिया वहां से आ गया है, यही हमारे लिए यहाँ पे बेटर ऑप्शन है, क्योंकि देखिए अभी वहां पे तेरह अमेरिकन सोल्जर मर गए हैं अटैक की वजह से। सोच के देखो अगर वहां पे दो चार इंडियन ऑफिशियल्स मर जाते तो हमारी कंट्री में क्या हालत होता, क्या रिएक्शन होता। अच्छा है कि वहां से सेफ्टी से हम लोग निकल आए, है ना। तो ये यहाँ पे एक बड़ी बात यहाँ पे कही जा रही है, क्योंकि और वैसे भी तालिबान के ऊपर हम लोग ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं ना। तालिबान ने हमें बार बार बोला कि आप रुकिए एंड ऑल दैट, लेकिन उसके ऊपर हम लोग ट्रस्ट नहीं कर सकते। अगर तालिबान हमें बोलता कि आप यहाँ पे सेफ हैं और उसके बाद हमारे ऊपर अटैक हो जाता, क्या हम लोग तालिबान के ऊपर रिटेलिएट कर सकते थे कि तुमने अपने कमिटमेंट को फुलफिल नहीं किया, तुमने अपने प्रोमिस को फुलफिल नहीं किया? अमेरिका ये कर सकता है, लेकिन इंडिया ये नहीं कर सकता। हम तालिबान को फोर्स करने वाली सिचुएशन में बिल्कुल भी नहीं है। तो अगर हमारे कंसुलेट के ऊपर अटैक होता, हमारे ऑफिशियल्स के ऊपर अटैक होता, तो भैया ये इंडिया के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक हो जाता, डिजास्टर हो जाता, है ना। लेकिन वहां पे सिर्फ तालिबान ही तो नहीं है ना यार, अफगानिस्तान में तो और भी लोग हैं, जैश ए मोहम्मद भी तो है वहां पे, लश्कर तैयबा भी है वहां पे, आईसिस भी है वहां पे, है ना। तो ये भी तो प्रॉब्लम है। अगर तालिबान के साथ हम लोग एंगेज कर भी लेते तो जैश ए मोहम्मद और लश्कर तैयबा तो कभी भी इंडिया के साथ एंगेज नहीं करते, वो तो इंडिया के दुश्मन है, उनका एग्जिस्टेंस ही सिर्फ इसलिए क्योंकि उनको इंडिया के अगेंस्ट में लड़ना होता है। तो ये इसीलिए इंडिया ने वहां से अगर अपने ऑफिशियल्स को निकाला है, कंसुलेट को बंद किया है, तो मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया डिसीजन है। फ्यूचर में अगर कुछ एंगेजमेंट होती है तो एक्शन हम लोग अलग से ले सकते हैं, है ना। कंक्लूजन यहाँ पे आके यही निकलता है कि हम लोग अमेरिका के बहुत ज्यादा क्लोज हो गए फॉरेन पॉलिसी को लेकर, स्पेशली अफगानिस्तान के केस में, जिसकी वजह से थोड़ा नुकसान हमें हुआ है। रशिया जिसकी वजह से काफी गुस्सा हुआ हमसे, और इस वजह से रशिया जो है वो चाइना के क्लोज होता चला जा रहा है, क्योंकि हम लोग अमेरिका के ज्यादा क्लोज हो जा रहे हैं when it comes to foreign policy. India ने क्वाड को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दे दिया है, क्योंकि क्वाड जो है वो एक एंटी चाइना एक इनिशिएटिव है। हालांकि हम लोग डायरेक्टली इसको नहीं कहते हैं, लेकिन सबको पता है कि वो एंटी चाइना इनिशिएटिव है, जिसकी वजह से चाइना के साथ भी हमारे रिलेशनशिप खराब हो गए हैं, और इसी वजह से बॉर्डर पे जो है इतना ज़्यादा क्राइसिस यहाँ पे हमारे बीच में आ गया है। उसके अलावा बाद में इन्होंने एंगेजमेंट यही निकाली है कि इंडिया की जो अपनी एम्बेसी बंद की है काबुल में, वो एक अच्छा डिसीजन है। It is not a bad decision at all, क्योंकि भैया कुछ भी हो सकता था वहां पे, कहां से कौन सा बॉम्ब आ जाए, कौन सा रॉकेट आ जाए, किसी को कुछ नहीं पता कहां पे कब से अटैक हो सकता है। तो इंडिया ने अपने ऑफिशियल्स को सेफ रखा। फ्यूचर में कुछ एंगेजमेंट होगी तो हम लोग देखेंगे। उसके अलावा कुछ एडिशनल आर्टिकल्स हैं जो आप पढ़ सकते हो, ठीक है। ये आर्टिकल, ये आर्टिकल और ये आर्टिकल, ये एडिटोरियल वाला पार्ट है। अगर आपका पढ़ने का मन है, आपके पास समय है, कोविड नाइन्टीन को लेके है, तो आप इसको भी दोस्तों यहाँ पे पढ़ सकते हो। चलिए, तो ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। आई होप आपको ठीक ठाक लगा होगा। अभी आपके साथ हम लोग बने रहेंगे, बढ़िया बढ़िया आर्टिकल लेके आते रहेंगे आपके लिए। और न्यूज़पेपर तो क्रूशियल है ही, आ, लेकिन इन आर्टिकल के साथ साथ आप इन न्यूज़ को न्यूज़पेपर से भी पढ़ सकते हो। न्यूज़पेपर तो आपको पता ही है, हम लोग आपको टेलीग्राम वगैरह ग्रुप पे डिटेलिंग वगैरह प्रोवाइड करवा ही देते हैं। चलिए दोस्तों, that's it, that is all for the day. Thank you very much, all the best and जय हिंद।